Welcome to Magnet Brains. मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और इस बार हम क्या पढ़ने वाले, केस स्टडी पढ़ने वाले मैम, मतलब पूरा का पूरा सेक्शन सी। कौन से चैप्टर का? Chapter number 12 biotechnology and its application का। कहां पे? इसी चैनल पे जिसका नाम है Magnet Brains, जहां आपको कंटेंट मिलता है इंग्लिश में भी, हिंदी में भी, वो भी फ्री, किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 तक का। तो चलो टाइम वेस्ट नहीं करते, कॉपी उठाओ, पेन उठाओ और नोटबुक और बुक भी ओपन करो, क्योंकि जो जो एरिया मैं डिस्कस करते चलूंगी तुम्हें थोड़ा बहुत आइडिया लगता चलेगा कि केस स्टडी में कौन से एरिया से क्वेश्चन आ सकता है। तो अब बोलोगे, वापस मैं बता रही हूं कि केस स्टडी अनसीन पैसेज नहीं है। एक आध दो क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकते हैं, पर ये मत मान के चलना कि इंग्लिश का पेपर देने जा रहे हैं, अरे बायो का ही पेपर देने जा रहे हो। बहुत बार केस स्टडी वाले जो केस है उसमें अलग बकवास करते हैं। अभी के लिए बकवास बोल रही हूँ क्योंकि फिर जब तुम देखोगे उसके क्वेश्चन तो बोलोगे मैम ये तो वही क्वेश्चन है जो घर के घर से याद करके जाने थे। हाँ, इसीलिए मैंने बोला कि केस स्टडी अनसीन पैसेज नहीं है, ठीक है। एक आध दो एक्सेप्शन होते हैं, एक आध दो क्वेश्चन आ सकते हैं, पर जनरली तुम्हारा लॉजिक पे ही बिल्डअप रहेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन या पहला केस लेते हैं। तो क्या बोल रहा है आज का पहला केस? अब देखो पैटर्न वही है, क्या करोगे? सबसे पहले कीवर्ड को करोगे अंडरलाइन। जैसे जैसे पढ़ते चलोगे कीवर्ड को करोगे अंडरलाइन, सारे कीवर्ड हो गए, नीचे तक आ गए तुम पैरा में। फिर क्या करोगे? राजधानी एक्सप्रेस लगाओगे, फटाफट फटाफट सारी चीजें बोलते चलोगे। और फिर एक बार जो पूरा पैटर्न तुम्हारे दिमाग में एकदम इंक्रिप्ट हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, एक एक करके क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलो रेडी हो मेरे साथ? तो सबसे पहले शुरू करते हैं क्राउन गॉल। तो देखो यही तुम्हारा क्या है, कीवर्ड है। चलो स्टार्ट करते हैं। Crown gall is a neoplastic disease. बहुत बढ़िया। नियोप्लास्टिक का मतलब क्या है मैम? ट्यूमर। कैसा ट्यूमर? मैलिग्नेंट ट्यूमर जो फैलता है, ठीक है। अब बोलोगे मैम ये मैलिग्नेंट ट्यूमर वाला कैंसर में पढ़ा था हमने। हाँ, पर देखो दो चैप्टर का नॉलेज को मर्ज करके एक क्वेश्चन बनाया जा सकता है। यहां तुमको वो केस स्टडी के फॉर्म में मिल रहा है, पर एंट्रेंस एग्जाम नीट हो या फिर सीयूईटी हो, वैसे ही क्वेश्चंस आएंगे ऑब्जेक्टिव में। दो चार टॉपिक्स को मर्ज करके एक क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। उसकी तैयारी हम बाद में करेंगे, पहले केस स्टडी देख लेते हैं। तो crown gall is neoplastic disease of most dicot plants and is caused by soil bacterium. Soil bacteria का नाम एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन, ठीक है। A large extra chromosome, chromosomal plasmid, मतलब एक्स्ट्रा प्लाज्मिड मिल रहा है किन में? बैक्टीरिया में। In these bacteria was found to be responsible for this disease, मतलब प्लाज्मिड बीमारी का कॉज है। कौन सी बीमारी है? नियोप्लास्टिक डिजीज है जो डाइकॉट प्लांट में मिलती है, ठीक है। The plasmid is known as TI plasmid, ठीक है। इस प्लाज्मिड का नाम क्या है? टीआई प्लाज्मिड है। Bacteria free crown gall cells can be cultured in the absence of phytohormone, मतलब बैक्टीरिया से फ्री अगर मेरे को क्राउन गॉल सेल्स उगाने हैं तो मुझे किसका एब्सेंस में उगाने पड़ेंगे? फाइटोहार्मोन।
के। ठीक है मैम, समझ में आ गया। TI plasmid is widely use in genetic engineering. ठीक है, अब क्यों जेनेटिक इंजीनियरिंग, समझो बात को। To deliver the desirable gene, the part of TI plasmid transferred into plant cell DNA is called tDNA। मतलब टीआई प्लाज्मिड का जो पर्टिकुलर पोर्शन है जो ट्रांसफर होता है प्लांट सेल में, उस डीएनए को क्या बोलते हैं, टीडीएनए। तो वो क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, tDNA with desired DNA segment is inserted, मतलब टीडीएनए में हमारा चॉइस ऑफ सेगमेंट है inserted into the chromosome the host plant where it produce copy of itself. तो बोलोगे मैम कितना कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, तुम्हारी बुक का ही एक पैरा उठा के उन्होंने दे दिया थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के साथ। एग्रोबैक्टीरियम में तुम ऑलरेडी पढ़ चुके हो, देखो वही चीज दी है, क्या दी है, स्टार्ट करते हैं। क्राउन गॉल एक नियोप्लास्टिक डिजीज है। नियोप्लास्टिक मतलब पूरा ट्यूमर एकदम भयंकर तरीके से, मैलिग्नेंट तरीके से फैलेगा। ठीक है, किसका है, डाइकॉट प्लांट का है। किसकी वजह से होता है, एक सॉइल वाला बैक्टीरिया जिसका नाम क्या है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन। ये होता किस वजह से, क्योंकि इस बैक्टीरिया में क्या है, एक प्लाज्मिड है जो क्या कर रहा है, डिजीज कॉज कर रहा है। अच्छा, वो प्लाज्मिड का नाम क्या है, टीआई प्लाज्मिड। अब अगर हमको एक ऐसा bacteria free crown gall cell उगाना है तो हमको किसका एब्सेंस में उगाना पड़ेगा, फाइटो हार्मोन के। ठीक है, अब टीआई प्लाज्मिड क्यों यूज होता है जेनेटिक इंजीनियरिंग में, क्योंकि उन्होंने देखा है कि टीआई प्लाज्मिड के थ्रू डिजायरल, डिजायरेबल जीन को हम ट्रांसफर कर सकते हैं प्लांट सेल में, और उसी डीएनए को हम क्या बोलते हैं, टी डीएनए, मतलब ट्रांसफर डीएनए। ठीक है, अब यही जो टी डीएनए है उसी जगह पे क्या ऐड होगा, तुम्हारा सेगमेंट ऐड होगा जीन ऑफ इंटरेस्ट, और वो फिर इंसर्ट होगा किसमें, होस्ट प्लांट में, और जहां पे वो खुद को एक्सप्रेस करेगा या कॉपी बनाएगा। मतलब मैम ये तो एनसीईआरटी की लैंग्वेज पूरा का पूरा एक्सप्लेन कर रहा है, हाँ वही कर रहा है, पर अब देखो क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया, ये अच्छा पैरा है, मतलब बहुत सारे इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा भी दे रहा है, तो चाहो तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो और फिर हम स्टार्ट करते हैं अगला। तो चलो अब शुरू करेंगे एक एक करके इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, okay, which of the following is full form of T DNA? अरे टी डीएनए ट्रांसफर किया था डीएनए, तभी तो टी डीएनए बोला। अच्छा, ट्यूमर बोल सकते हैं क्या, ट्यूमर इंड्यूसिंग? नहीं, ट्यूमर इंड्यूसिंग इसलिए नहीं बोल सकते। देखो जरा यहाँ पे क्या हो रहा है, जो टीआई, जो टी डीएनए पूछा है ना, the part of TI plasmid transferred into plant cell is called T DNA, मतलब ट्रांसफर हुआ है। इतना हुआ क्या क्लियर? तो देखो जरा आंसर क्या है इसका। ओके, तो पहला क्या है answer, which of the following is full form of T DNA, ये तो तुमको भी पता है, ट्यूमर ट्रांसफर डीएनए। ठीक है, चलो सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। TI plasmid can not infect and develop crown gall in. अब देखो ये बोलोगे मैम हमको कैसे पता, पता है, लॉजिक लगाओ, इलेवेंथ का थोड़ा नॉलेज उठाओ। उन्होंने बोला था कि ये बीमारी किसकी है, डाइकॉट प्लांट की है, तो इसमें से ढूंढो मोनोकॉट कौन सा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टोमेटो क्या है, एक डाइकॉट है, ठीक है, तो ये ऑप्शन के बाहर गया। मेज, भुट्टा, क्या हुआ? एक मोनोकॉट है, तभी तो उसका एक ही दाना होता है, मोनोकॉटिलिडन। तो देखो इलेवेंथ की इंफॉर्मेशन पर निकल सॉल्व हो रहा है, ये एग्जाम्पल है ना, ये क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है। सोयाबीन डाइकॉट, सनफ्लावर डाइकॉट, तो गए ऑप्शन बाहर गए, तो बचा कौन सा? एक मोनोकॉट। क्योंकि उन्होंने क्या बोला है? कैनॉट बोला है, क्योंकि स्टार्टिंग में उन्होंने स्पेसिफाई किया था। देखो जरा यहाँ पे क्या स्पेसिफाई किया था, ओके ये देखो ये क्या बोला था, मोस्ट डाइकॉट प्लांट, मतलब ये बीमारी किसकी है? सिर्फ डाइकॉट प्लांट की। हुआ क्लियर इतना? तो अपन ने क्या किया, अपन ने थोड़ी सी इलेवेंथ की इंफॉर्मेशन यूज की और क्या निकाल लिया उससे, इंफॉर्मेशन निकाल ली, ठीक है, कि कौन सा डाइकॉट था, कौन, कौन सा डाइकॉट प्लांट है, कौन सा मोनोकॉट है, और जो मोनोकॉट बच गया क्या है वो मेज भुट्टा, वो है उसका आंसर। अब बोलोगे मैम हमको सोयाबीन और सनफ्लावर के बारे में कंफ्यूजन है, ठीक है कंफ्यूजन है रहने दो, तुमको ये तो पता है ना कि मेज एक मोनोकॉट है, बस हो गया तुम्हारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, ठीक है। चलो थर्ड क्वेश्चन पे मूव करें तो देखते हैं थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है। While making transgenic plant tDNA is inserted into the host cell, it is then, अब वो बोल रहे हैं बताओ कि जब ट्रांसजेनिक प्लांट बना रहे हो तो जो tDNA जिसमें हमारा चॉइस ऑफ जीन है, जीन ऑफ इंटरेस्ट है, जो जाके प्लांट डीएनए में मर्ज हो जाएगा और खुद को एक्सप्रेस करेगा, तो tDNA is inserted into the host cell. हाँ, तो it is then, अरे बताया तो खुद की कॉपियां बनाएगा, तो देखो integrated into target host genome, lie independent of the host genome. नहीं भैया, अब देखो बोल सकते हो मैम हाँ टारगेट होस्ट जीनोम में हो सकता है, ठीक है, अभी तुम्हें डाउट है होल्ड करके रखो। Lie independent of the host genome, जब इंडिपेंडेंट ही रहना था तो किया ही क्यों इतना सारा प्रोसेस, तो ये तो मैम ऑप्शन के सीधे सीधे बाहर जा रहा है, ठीक है। Rupture the host cell wall, अब होस्ट सेल वॉल का करके रप्चर क्या करेगा, उसको तो खुद को एक्सप्रेस करना है, मतलब सेल वॉल के अंदर एंटर करके, न्यूक्लियस के अंदर एंटर करके वहां पहुंचना है। Produce oncogenic factor in the host, अब वो बोल रहा है कि ऑन्कोजेनिक मतलब कैंसर कॉजिंग, क्या बोलते हैं, कैंसर कॉजिंग एक्सप्रेस करना है या सेल बनाना है। पहली बात, भले ये कैंसर कॉज कर रहा है, याद करो तुमने एक टर्म तुम्हारी बुक में लिखा हुआ है इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, ठीक है। अब हमने ये जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन है जो कैंसर कॉज करता है, उसके कैंसर कॉज करने वाली जो चीज है उसी जगह हमने अपना इंसर्ट लगा के रखा है, तो क्या वो जीन खुद को एक्सप्रेस कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। ये समझो ये उस तरीके से है, ये जो तुम्हारा P B R three twenty two है, तो इसमें दो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन थे, थे कौन कौन से जल्दी बताओ। पहला वाला था एम्पीसिलिन और दूसरा वाला था टेट्रासाइक्लिन, ठीक है मैम ये तो याद आ गया। तो मुझे बताओ अगर एम्पीसिलिन वाली जगह पे मैंने अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट इंसर्ट कर दिया तो क्या एम्पिसिलिन काम करेगा? नहीं करेगा। तो सेम यही कंसेप्ट उन्होंने यहाँ पे लगाया कि जो ये टीआई प्लाज्मिड है जिसमें वो वाला जगह है जिससे क्या हो सकता है, नियोप्लास्टिक कैंसर हो सकता है या कैंसर कॉज हो सकता है, उसी जगह क्या डाल दो, तुम्हारा जीन ऑफ इंटरेस्ट डाल दो। तो क्या वो खुद को एक्सप्रेस करेगा? नहीं करेगा। पर बोलोगे मैम कैंसर तो अपने अलग अलग तरीके ढूंढ लेता है। हाँ लेता है, पर याद करो तुम्हारी बुक में एक लाइन लिखी है कि टी डीएनए या ट्यूमर कॉजिंग डीएनए हम यूज करते हैं जब हमें प्लांट के किसी प्लांट में कुछ मॉडिफिकेशन चाहिए, जेनेटिकली रिकॉम्बिनेंट डीएनए या रिकॉम्बिनेंट प्लांट या ट्रांसजेनिक प्लांट बनाना हो, पर उसके लिए हम क्या करते हैं, उसका जो ट्यूमर कॉज वाला जो जीन है उसको हम निकाल देते हैं। तो वही उसका उल्टा लिखा है, produce oncogenic factor in the host. अरे बाबा ऑन्कोजेनिक फैक्टर तो पहले ही हटा दिया है, तो एक्सप्रेस कैसे होगा? तो ये हो गया कैंसिल। अब बोलोगे मैम फिर rupture the host cell wall, rupture करना उसको मोटो है क्या? नहीं, उसको तो सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो प्लांट का डीएनए वहां जाके खुद को अटैच करना है, और डीएनए कैसे भला एक सेल वॉल को रप्चर करेगा? तो ऑप्शन के बाहर। तो क्या ऑप्शन बचा तुम्हारा सही? इंटीग्रेट इनटू टारगेट हो, टारगेट होस्ट जीनोम। और फिर क्या करेगा? खुद की बहुत सारी कॉपीज बनाएगा। सेम वही पैटर्न है जो हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे वायरस भी वही करता है, जैसे रेट्रोवायरस हुआ, उसने आरएनए का बनाया डीएनए, और वो डीएनए, डीएनए कहां जाके एकदम मर्ज हो जाता है? होस्ट के जो सेल है, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए है, जीनोमिक डीएनए, वहां जाके खुद फिट हो जाता है। फिट होने के बाद वो बोलता है भैया जो काम मैं करने आया हूं वो तो मैं करूंगा, खुद की मल्टीपल कॉपीज बनाऊंगा। इस तरीके से हमारा सेल में वो वायरस ग्रो होने लगता है। अब यहाँ पे हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट चाहते हैं वो बने। प्रोडक्ट सपोज करो प्रोटीन है या एंजाइम है, पर एंजाइम भी प्रोटीन होता है, या हार्मोन है, हार्मोन भी प्रोटीन होता है। तो प्रोटीन कैसे बनता है? ट्रांसलेशन के थ्रू। ट्रांसलेशन कैसे बनता है? जब जीन खुद को एक्सप्रेस करे, एमआरएनए बनाए, मतलब कहाँ होना चाहिए एमआरएनए बनाने के लिए भी वो जीन कहाँ होना चाहिए? डीएनए पे। तो हमने क्या किया, काम वाला पोर्शन का डीएनए उठाया और डायरेक्ट कहाँ इंजेक्ट करवा दिया, फिक्स करवा दिया उस होस्ट के डीएनए में। तो वही तो लिखा है इंटीग्रेट, मतलब जाके अटैच हो गया इनटू द टारगेट होस्ट। अब ये टारगेट होस्ट का जीनोम था, जीनोम मतलब जेनेटिक मटेरियल या डीएनए, और डीएनए कहाँ होता है? न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस कहाँ होता है? सेल के अंदर। आई बात समझ में? चलो बहुत फास्ट फास्ट बोल दिया ना, हुआ क्लियर, समझ में आया? अगले क्वेश्चन पे मूव करें तो चलो, अच्छा क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अब बोलोगे मैम क्या एमसीक्यू आएंगे? आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते। हो सकता है ये सब कुछ ना दिया हो, यहां पे ये बन जाए क्वेश्चन मार्क, तो तुमको ये आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि जब तुमने टी डीएनए को इंसर्ट किया होस्ट सेल में तो किस पर्पस से किया, ताकि क्या हो, इंसर्ट हो टारगेट होस्ट में और खुद को एक्सप्रेस करे। फिर जो तुम ट्रांसजेनिक प्रोडक्ट बनवाना चाहते हो या ट्रांसजेनिक वो पर्टिकुलर फैक्टर एक्सप्रेस करवाना चाहते हो वो एक्सप्रेस हो जाए।
आई बात समझ में? तो अब याद रखना कि यहाँ पे तो एमसीक्यू के फॉर्म में मैं डिस्कस कर रही हूँ, पर ये सब कहाँ आ सकता है? क्वेश्चन एंड आंसर के फॉर्म में आ सकता है। एक एक या दो दो मार्क ही रहेगा, घबराना मत, पर एक एक मार्क भी बहुत इंपॉर्टेंट है अगर फुल स्कोर करना है तो। ठीक है, हुआ क्वेश्चन नंबर थ्री क्लियर। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। Agrobacterium mediated gene transfer in plant. अब क्या करता है जो ये इस तरीके से हम जीन ट्रांसफर कर रहे हैं, उसका पर्पस क्या है, चलो देखते हैं। Allows relatively larger segment of DNA, हाँ बोल सकते हैं क्योंकि ट्यूमर वाला है तो इसलिए हम कुछ हद तक बोल सकते हैं। Transfer of DNA within with defined ends and minimal rearrangement, हाँ बोल सकते हैं हम एकदम वही पर्टिकुलर पीस ऑफ जीन जा रहा है, बेसिकली डीएनए जा रहा है, ठीक है, तो मिनिमल रीअरेंजमेंट है। High quality and fertility in transgenic plant. अरे भैया ट्रांसजेनिक प्लांट का मोटो ही होता है कि वो क्या रहे, डिजीज रेजिस्टेंट रहे, फिर उसके बाद पेस्टिसाइड पेस्ट रेजिस्टेंट रहे, उसके बाद वो एबायोटिक फैक्टर टॉलरेंट रहे, उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो, तो यही यही तो फाइनल मोटो होता है। तो अब देखो तीन में से अगर तुम दो के लिए भी कंफर्म हो, इसके लिए कंफर्म है मैम और इसके लिए कंफर्म है, तो जल्दी बताओ आंसर क्या आएगा, ऑल ऑफ दीज। ये बताया था मैंने कि सपोज करो एक क्वेश्चन है इस टाइप का जिसमें ऑल ऑफ दीज भी दिया हुआ है, ठीक है, और तीन ऑप्शन है ऊपर के जिसमें से तुम दो में हंड्रेड एंड टेन परसेंट कंफर्म हो, तो तीसरा पढ़ने का कष्ट भी मत उठाओ, सीधे उठा के डेल्टा मार्क करके आओ, क्योंकि अगर तुम दो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कंफर्म हो तो ऑल ऑफ दीज ही आंसर होगा, ठीक है। और अगर नहीं होगा तो फिर वहां ना कॉम्बिनेशन में क्वेश्चन दिए रहेंगे ए एंड बी या ओनली वन और उसको ऑप्शन दिया या ओनली टू। आई बात समझ में? चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number five. Okay, assertion reason, वापस जिन लोगों को नहीं पता असर्शन रीजन कैसे सॉल्व करते हैं तो मैंने बताया था असर्शन क्या होता है, एक इंडिविजुअल स्टेटमेंट है, हमें ये चेक करना है क्या ये स्टेटमेंट सही है। अगर हमने पढ़ा और हमको लगा यार ये तो कुछ भी बकवास लिखी हुई है, तो ज्यादा रीजन पढ़ने का भी कष्ट मत उठाओ, डायरेक्ट क्या जाओगे, डी आंसर मार्क करोगे, क्योंकि असर्शन गलत है, ठीक है। और ऐसा ऑप्शन दिया नहीं है तुम्हें कि असर्शन सही है और रीजन गलत है, मतलब assertion is sorry assertion is wrong and reason is right, ऐसा कोई ऑप्शन यहाँ दिया नहीं है। तो अगर तुम्हारा पहला ही असर्शन गलत निकल रहा है तो प्लीज टाइम वेस्ट मत करो, तुम श्योर हो कि अरे असर्शन स्टेटमेंट गलत है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट गलत है, तो किस पे जाओगे, सीधे डेल्टा पे जाओगे, ठीक है। अब तुमने पढ़ा और पढ़ने के बाद लगा नहीं यार स्टेटमेंट तो सही बोल रहा है, तो फिर क्या करोगे, रीजन मत पढ़ो, बोलोगे बिकॉज, ठीक है, बिकॉज बोलोगे और खुद से आंसर बोलोगे। और जो तुम खुद से आंसर बोल रहे हो अगर वो इस रीजन में लिखा हुआ है तो फिर क्या आंसर आएगा, ए आएगा, ठीक है। अगर जो तुमने खुद से आंसर बोला और वो रीजन में लिखा हुआ नहीं, कुछ और ही लिखा हुआ है, पर जो और लिखा हुआ वो सही है पर सही लॉजिक नहीं है, तो क्या आंसर आएगा, बी। और जो तुमने पढ़ा तो बोला अरे ये भी कचरा लिखा हुआ है, मतलब गलत सलत लिखा हुआ है, तो आंसर क्या आएगा, सी। हुआ क्लियर? चलो स्टार्ट करते हैं। तो लिखा है in agrobacterium mediated gene transfer in plant Transgenic plant do not develop tumour. हाँ भैया, डेवलप नहीं करेगा ट्यूमर, बिल्कुल सही लिखा हुआ है, क्योंकि जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन है उसमें टीआई प्लाज्मिड यूज किया जा रहा है, जो टी डीएनए है उसमें से हमने वो <coughs> पर्टिकुलर जो, अ, ट्यूमर कॉजिंग वाला जीन है वो हट गया है, उसमें उसकी जगह काम का जीन आ गया है, इसलिए वो ट्यूमर कॉज नहीं कर पाता क्योंकि वो सप्रेस हो गया। ठीक है मैम, सब बढ़िया है। चलो, in T DNA tumor producing gene are deleted during the process of gene transfer. मतलब इन T DNA, जब ये T DNA transfer हो रहा था तो कौन सा, वही इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, या फिर हमने वो जो ट्यूमर कॉज करने वाला जीन है टीआई प्लाज्मिड में, इतना बड़ा प्लाज्मिड है ना, सर्कुलर प्लाज्मिड रहता है, सपोज करो इसका डीएनए है, इसमें यहाँ पे लिखा हुआ था तुम्हारा ट्यूमर कॉजिंग जीन, हमने वो हटा दिया और उसी जगह अपना काम की चीज फिट कर गई, फिट कर दी, तो क्या ट्यूमर होगा? नहीं होगा मैम। तो वही तो लिखा है, in T DNA producing gene are deleted during the process of gene transfer. तो जल्दी से बताओ, जब दोनों सही है और सही लॉजिक भी है, क्योंकि जो हमने बोला कि in Agrobacterium mediated gene transfer in plant, कि जिसके लिए मतलब जो, अ, हम बोल सकते हैं वेक्टर यूज कर रहे हैं, या वेक्टर से भी ज्यादा बेटर है कि कौन सा मीडिएटेड चीज यूज कर रहे हैं, एग्रोबैक्टीरियम को यूज कर रहे हैं, तो उस केस में जो प्लांट्स में हमारा चॉइस ऑफ जीन तो चला जाता है पर ट्यूमर डेवलप नहीं होता, क्योंकि जो ट्यूमर कॉज करने वाला जीन है टी डीएनए वाली टेक्नोलॉजी में या टी डीएनए वाली प्रोसेस में उसको हम हटा देते हैं। ठीक है, यही लिखा है। तो देखो जो बोला वही लिखा हुआ मिला, तो आंसर क्या आएगा? ए आएगा। हुआ क्लियर? मूव करें अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, अब तो अगला केस आएगा, इजी था। अब देखो दिखने में कितने कॉम्प्लिकेटेड दिखते हैं, याद रखना ये Biology और किसी भी सब्जेक्ट का तरीका रहता है। जो क्वेश्चन तुमको दिखने में लग रहा है अरे बाप रे कैसे सॉल्व करेंगे, इतना घचर पचर लिखा हुआ है, एक्चुअली वो क्वेश्चन बहुत इजी निकलता है। और जो तुम देखोगे ना अरे ये तो इजी है, इजी है, बन जाएगा, जब एक्चुअली सॉल्व करने बैठोगे तब तुम्हें ट्रिकी दिखेगा, मतलब जस्ट वन ग्लांस में। पर तुम लोग पढ़ के जाओगे, चिंता मत करना, सारे क्वेश्चंस बन जाएँगे तुमसे। ठीक है, तो चलो अगले केस पे मूव करते हैं कि अगला केस क्या बोल रहा है। वापस वही पैटर्न, कीवर्ड्स को करेंगे अंडरलाइन, एंड में लगाएँगे राजधानी एक्सप्रेस और फिर सॉल्व करेंगे हमारे क्वेश्चन एंड आंसर। तो चलो रेडी हो मेरे साथ, स्टार्ट करते हैं। तो गोल्डन राइस, जल्दी बताओ, जैसे ही गोल्डन राइस पढ़ा दो मिनट क्या क्या याद आया? अरे मैम विटामिन ए, हाँ बहुत बढ़िया, चलो आप पढ़ लें। Golden rice was engineered from normal rice by Porteus and Bayer in, in 1990s। ठीक है, दो साइंटिस्ट के नाम दिए। The typical golden color is due to production of beta carotene, a precursor of vitamin A. हमने तो बोल ही दिया विटामिन ए, तो विटामिन ए प्रोड्यूस करने के लिए उसका प्रीकर्सर चाहिए होता है। प्रीकर्सर का नाम क्या है? बीटा कैरोटीन। ठीक है, okay. Golden rice differ from its parental strain by addition of, अब अलग कैसे है, एडिशन ऑफ 3 एक अल्फा कैरोटीन जीन, ठीक है, मतलब वो अलग है क्योंकि इसमें तीन अल्फा कैरोटीन जीन है। These include two gene from daffodil plant and third from a bacterium. मतलब इसका कॉम्बिनेशन कैसे बना है, सोचो जो जीन इसमें प्रेजेंट है वो कहाँ, तीन जीन है उसके पास और तीन में से दो कहाँ से लिया है, एक डैफोडिल प्लांट से लिया हुआ है और एक लिया है एक बैक्टीरिया से, ठीक है। The incorporation of these gene allow the rice plant to modify certain metabolic pathway and its cell to produce beta carotene. बहुत बढ़िया, अब लगाएं राजधानी एक्सप्रेस। तो चलो स्टार्ट करें वापस। ये जो इन्फॉर्मेशन है काम की है, तुमको अगर कुछ एक्स्ट्रा अपने आंसर को वैल्यू बढ़ानी है, है ना, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन अगर उन्होंने गोल्डन राइस पूछा तो लिख सकते हो, और नहीं तो फिर तो भैया एंट्रेंस एग्जाम में काम आने ही वाली है, तो चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गोल्डन राइस क्या है, एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, ट्रांसजेनिक क्रॉप है। बहुत बढ़िया। किसने किया था? पोर्टुगीज एंड बेयर ने किया था नाइनटीन नाइंटीज़ में। कैसे किया था? उसमें विटामिन ए ऐड करके, पर विटामिन ए का प्रीकर्सर ऐड हुआ था जिसका नाम है बीटा कैरोटीन। बीटा कैरोटीन को उठाया गया था तीन जीन का मिक्सचर करके। पहला था, उसमें से तीन कैरोटीन जीन है, दो निकाले गए थे डैफोडिल प्लांट से और एक को लिया गया था बैक्टीरियम का। तो इन तीनों का मिला के जो फाइनल प्रोसेस होती है कि उसमें कुछ मेटाबॉलिक पाथवे में चेंज आता है और रिजल्ट ये होता है कि जो गोल्डन राइस है वो क्या प्रोड्यूस करने लगता है, बीटा कैरोटीन, और बाद में बीटा कैरोटीन विटामिन ए बनाएगा ही। हुआ क्लियर? हाँ, कितनी लंबी सांस ली। चलो हुआ क्लियर, स्टार्ट करिए क्वेश्चन एंड आंसर्स। चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। Due to genetic modification golden rice plant produce and store beta carotene in. अब देखो ये तो ना जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, तो बताओ तुम गोल्डन राइस खाते हो, राइस क्या है? मैम सीड है, वही तो पूछ रहे हैं, seed, stem, leaf, all of these. आई बात समझ में? अब बोलोगे मैम इसका लॉजिक ना तुम्हें अनसीन पैसेज में मिलेगा, हाँ थोड़ा बहुत इलेवेंथ में मिल सकता है। राइस क्या है? एक सीड है, सीड ये तो याद रहेगा ना। तो देखो वो पूछ रहे हैं कि बताओ ये सारा मॉडिफिकेशन होगा और बीटा कैरोटीन बनेगा, स्टोर कहाँ होगा? सीड में, क्योंकि सीड ही तो खा रहे हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Transfer of gene to produce golden rice is achieved by, तो बताओ किस तरीके से अचीव किया गया है? तो आंसर है एग्रोबैक्टीरियम। अब बोलोगे मैम एग्रोबैक्टीरियम तो लिखा ही नहीं है। हाँ नहीं लिखा है, बट तुमको याद करना पड़ेगा। अब देखो, अब थोड़ा सा क्लू कहीं कहीं मिलेगा, तुम्हारी बुक में ये चीज मेंशन्ड है कि ट्रांसजेनिक प्लांट किस किस का यूज करके बनाया गया है या डायरेक्ट जीन ट्रांसफर हुआ है। अगर जीन ट्रांसफर हुआ भी है तो प्लांट में बोलोगे मैम जीन गन भी तो आंसर आ सकता है, जो यहाँ पे दिया हुआ है जीन गन, हाँ वो भी आंसर आ सकता है, पर यहाँ पे कौन सा वेक्टर को यूज करे या वेक्टर से ज्यादा करेक्ट बोलना है कि किसको कौन सा मीडियम है, मीडियम भी नहीं वेक्टर ही हम स्टिक करेंगे, किसका यूज किया है, एग्रोबैक्टीरियम का। हुआ क्लियर? चलो क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। In golden rice two gene were taken from, ये तो हमको पता ही है किससे, डैफोडिल से, और एक किससे लिया था, एक बैक्टीरिया से।
तो जरा देखो अब डैफोडिल का ही दूसरा नाम जो, अब ये देखो, अब बोलोगे मैम यहाँ तो दिया ही नहीं तो हम तो नन ऑफ these जाएंगे। हाँ यही गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि तुमको थोड़ी मॉर्फोलॉजी पढ़नी पड़ेगी इलेवेंथ की। वापस इतना ट्रिकी तुम्हारे 12th board में नहीं आएगा, हाँ एंट्रेंस एग्जाम में जरूर आ सकता है, ठीक है। इतना स्ट्रेट अवे क्वेश्चन नहीं देंगे वो कि बताओ कहाँ से जीन लिया गया है, वो तुमको स्पीशीज याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। मूव करें अगले क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोल रहा है? Golden rice is helpful to fight against disease caused by the deficiency of. अरे बीटा कैरोटीन प्रोड्यूस हो रहा है, बीटा कैरोटीन किसका प्रीकर्सर है? विटामिन ए। तो यही तो पूछ रहे हैं, तो क्या आंसर हुआ? Vitamin A. हुआ क्लियर? चलो अच्छा जल्दी से बता ही दो, अब विटामिन बी ट्वेल्व लिखा है, कहाँ पढ़ा था ये विटामिन बी ट्वेल्व? याद करो ma'am, microbes in human welfare में पढ़ा था, उसमें भी कहाँ पढ़ा था? लैब में पढ़ा था। जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है वो क्या करता है? विटामिन बी ट्वेल्व भी बनाता है, पार्शियली जो, अ, अ, मिल्क का प्रोटीन है उसका भी डाइजेशन करता है, और लैक्टोज को लैक्टेज, लैक्टेज की मदद से लैक्टिक एसिड में भी कन्वर्ट करता है। देखो यही पैटर्न है जब तुम कोई चीज याद करोगे, अगर इतना सा वर्ड देखा तो उससे रिलेटेड जो जो कुछ याद आ रहा है बोल दो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। Question number 5, golden rice was genetically engineered by. अब ये तो एकदम सीधा सीधा सवाल है, पहली ही लाइन थी केस स्टडी की, क्या? पोट्रिकस एंड बेयर। हुआ क्लियर? मूव करें अगले, अ, केस स्टडी पे। तो चलो मैं 2 मिनट दे रही हूँ, फटाफट जरा पढ़ो और फिर स्टार्ट करते हैं वही पैटर्न में डिस्कशन। पहले क्या करेंगे, हम वर्ड्स को अंडरलाइन करेंगे, फिर राजधानी एक्सप्रेस लगाएंगे और फिर सारे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो तुम्हारे 2 मिनट स्टार्ट होते हैं, फटाफट एक बार पढ़ लो इसको। तो देखो स्टार्ट करते हैं, बने रहो मेरे साथ। क्या करना है, कीवर्ड को करना है underline. Plants having foreign gene in their genome through genetic engineering are called transgenic plant. नया क्या बता रहे हो, पहले से पता है, है ना। चलो आगे पढ़ लेते हैं। Genes can be incorporated either through a vector और through direct introduction of DNA. पता है हमको, जल्दी बताओ प्लांट्स में कैसे होता है मैम? जीन गन या फिर बायोलिस्टिक। बहुत बढ़िया। आगे, BT cotton is genetically modified organism which is pest resistant. पता है बीटी का फुल फॉर्म बैसिलस थुरिनजेनेसिस, अब वही लिखा होगा आगे। It contain gene cry one A C and cry two A B of Bacillus thuringiensis, ठीक है। It is used to control lepidopterans, coleopterans and dipterans, जिसमें कौन आता है? बोलवॉर्म, कॉर्न बेयरर, ठीक है। BT cotton can resist cotton bollworm and produce high yield. Cry gene protein, uh, cry gene produce cry protein or BT toxin. It is an endotoxin which remain as prototoxin, हाँ इनएक्टिव फॉर्म में रहता है in plants and converted to active toxin after getting ingested by the insect. Alkaline pH, अब ये तो हमको पता ही है मैम, नया क्या बता रहे हो, अरे पढ़ लो। Alkaline pH of the insect gut solubilize the protein crystal. The activated toxin create pores to the midgut wall of the insect which causes them to death. हुआ क्लियर? बोलोगे मैम ये तो बुक का ही उठा के दे दिया। हाँ करते हैं ऐसा, अगर सिंपल बनाना है क्वेश्चन पेपर, पर तुम लोग के साथ ऐसा होगा नहीं, फिर भी हम पढ़ लेते हैं।
चलो स्टार्ट करें राजधानी एक्सप्रेस। तो सबसे पहले प्लांट में अगर फॉरेन जीन है तो उसको क्या बोलेंगे? ट्रांसजेनिक प्लांट। ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के दो तरीके, या तो वेक्टर यूज करो या तो हमको दूसरा पता है क्या, डायरेक्ट इंजेक्ट करो। किसकी तरह? जीन गन या फिर बायोलिस्टिक की तरह। बीटी कॉटन क्या है? एक ट्रांसजेनिक प्लांट है। क्या करता है वो? पेस्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंट क्रिएट करता है। पेस्ट कौन सी कैटेगरी का? क्लियोप्टेरेंस, लेपिडोप्टेरेंस एंड डायप्टेरेंस। तो इसमें हुआ क्या है, जो बैसिलस थुरिंजिएंसिस है, एक बैक्टीरिया, उसे क्या लिया है? प्रोटीन जीन लिया है। कौन से जीन? दो gene ma'am, cry one A C, cry two A B. ठीक है, ये क्या करते हैं? ये रेजिस्टेंट क्रिएट करते हैं। अच्छा, किसके अगेंस्ट? कॉटन बोलवर्म के अगेंस्ट। ठीक है, और फिर उसकी यील्ड को बढ़ाते हैं। अब ये होता कैसे है? जो ये प्रोटीन है वो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है या प्रोटोटॉक्सिन के फॉर्म में रहता है प्लांट्स में, पर जैसे ही वो एक एनिमल मतलब पेस्ट उसको खाता है, उसके गट में जाता है, तो गट में क्या होता है? अल्कलाइन पीएच। उस वजह से क्या होता है, वो एक्टिवेट हो जाता है, क्रिस्टल उसका डिसॉल्व हो जाता है, और फिर क्या होता है, वो पोर क्रिएट करता है मिडगट वॉल में, जिसका रिजल्ट होता है लाइसिस और इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। हुआ क्लियर? स्टार्ट करें इसके क्वेश्चन आंसर। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, बीटी कॉटन क्रॉप्स आर, हमको तो पता ही है पेस्ट रेजिस्टेंट, बोलना क्या है इसमें, फंगल रेजिस्टेंट ना, इंसेक्ट रेजिस्टेंट हाँ, ड्रॉट रेजिस्टेंट ना, ऑल ऑफ दीज। अब देखो आंसर। अब बोलोगे मैम ड्रॉट रेजिस्टेंट भी तो बन सकता है। भैया तुम आरएनएआई टेक्निक नहीं यूज कर रहे हो, प्लीज कंफ्यूज मत होना। तो बीटी कॉटन क्या है? एक पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट है, स्पीशीज है। हुआ क्लियर? चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है देखते हैं। Cotton bollworms are killed by the protein encoded by the gene. अब देखो इसके ऑप्शन तुम्हें मिले या ना मिले, ये तुम याद करके जाओगे। क्यों याद करके जाओगे? तुम्हारी एनसीईआरटी में तीन जीन के बारे में बताया हुआ है। कौन से तीन जीन? जो दो है बोलवर्म के लिए, उन्होंने यहाँ पे ऑप्शन में दिया है, ये तो गनीमत मानो कि ऑप्शन दे रहे हैं, एग्जाम में कोई ऑप्शन नहीं देने वाला है। डायरेक्ट के क्वेश्चन पूछेगा, kill by the protein encoded by the gene, question mark, और तुमको वो देख लिख के आने पड़ेंगे। और यकीन मानो ये वन मार्क का या टू मार्क का जाएगा। बोलोगे मैम वन मार्क का कैसे और टू मार्क का कैसे? अगर टू मार्क का गया तो हर एक जीन को एक एक मार्क जाएगा, और अगर वन मार्क का गया तो आधा आधा मार्क चला जाएगा। ये मार्किंग स्कीम बता रही हूँ, ठीक है। तो आधा आधा मार्क भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जबरदस्ती अपने मार्क्स गवा के मत आओ। चलो तो वो पूछ रहे हैं बताओ cotton bollworm are killed by the protein encoded by कौन सा? तो तुम ये याद करके जाओगे cry one A C, cry two A B. तो देखो जरा ये ए बी होना चाहिए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या है देखते हैं, बोथ ए एंड सी। याद रखना दोनों ए सी ए सी नहीं है, एक है वन ए सी और एक है टू ए बी। याद कैसे करोगे? वन एंड टू करके। मैंने बोला बोलवर्म में दो रहेंगे, इसलिए एक का जीन रहेगा क्राई वन और दूसरे का रहेगा टू, ठीक है। हुआ क्लियर? मूव करें अगले क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री, Which of the following is not an, अब not an क्या है, कीवर्ड है, मतलब हम कैसे यूज कर सकते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने, डिडक्शन मेथड, मतलब जो होगा उसको क्रॉस बना देना है, क्योंकि उन्होंने पूछा है क्या नहीं है, तो जो बच गया ऑप्शन वो तुम्हारा आंसर है। तो देखो which of the following is not an advantage of GM crop, पूछ रहे बताओ इनमें से जीएम या जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप का एडवांटेज नहीं है। तो चलो इसको देखने के पहले बताओ मुझे जीएम क्रॉप की जरूरत क्या बन गई। Ma'am pest resistant, disease resistant, abiotic stress tolerate करने का पावर, मतलब ज्यादा पानी कम पानी ड्रॉट, उसके बाद सैलिनिटी टॉलरेट करने का पावर, न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज करने, करने के लिए हम जीएम क्रॉप बनाते हैं। ठीक है, अब देख ले आंसर। तो देखो GM plant enhance nutritional value of food, हाँ ये तो एडवांटेज है ही, तो क्रॉस, क्योंकि उन्होंने क्या पूछा है, not. GM plant are more tolerant to abiotic stress, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि बनाए डिजाइन ही वैसा किया जाता है, पर उन्होंने क्या पूछा है, नॉट, और ये तो है। GM plant have help to reduce post harvest loss, हाँ ये भी सही है, तो इसलिए कैंसिल हो गया। अब आखिरी, GM plant can cause gene transfer to non target plant cell. नहीं बाबा, तुम कोई एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियन थोड़ी ना यूज कर रहे हो, तुम क्या है ये जीएम प्लांट है, बेचारा ऑलरेडी मॉडिफाई होके बैठा है, तो GM plant can cause gene transfer, मतलब जीन ट्रांसफर भी करवा रहे हो टू नॉन टारगेट प्लांट। नहीं नहीं, कुछ भी बकवास कर रहे हो, और ये बकवास इससे मैच नहीं होती, मतलब वही बोल रहे कि बताओ इसमें से कौन सी बकवास है। अब बोलोगे मैम कितना बकवास बकवास, नहीं नहीं, वो पूछ रहे बताओ इनमें से कौन सा फंक्शन नहीं है, कौन सा हम बोल सकते हैं एडवांटेज नहीं है, तो कौन सा डेल्टा वाला ऑप्शन आया। चलो आंसर देख लेते हैं, वही आंसर होगा। आई बात समझ में? तो इसको हम क्या बोलते हैं, डिडक्शन मेथड। जब भी उल्टा पूछा हो, ठीक है, तो उसको पहले प्लीज अंडरलाइन करो, नहीं तो तुम सही वाला टिक लगा के आ जाओगे। वो नहीं बोल रहे, वो उल्टा पूछ रहे हैं। उसके बाद बोला अरे ये तो है, पर क्या बोला है, नॉट बोला है, तो क्रॉस मारो, और फिर एंड आते आते जो बच जाएगा वो तुम्हारा क्या रहेगा, आंसर। अब अगर तुम डायरेक्ट ये पढ़ते हो और तुम बोलते हो कि पता नहीं शायद पढ़ा है नहीं पढ़ा है, हो भी सकता है, क्या पता मैं ही पढ़ के नहीं आया हूं, अभी भूल गया हूं, तो उस केस में ना ये तरीका तुमको बचा देगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोल रहा है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस इज अ, अच्छा बताओ उसमें लिखा था सॉइल बैक्टीरिया, तो देखो इसमें ज्यादा बोलने की भी जरूरत नहीं, अब बैक्टीरिया हमको पता है, फंगस गया ऑप्शन के बाहर, सॉइल ही है, फूड भी नहीं है, तो बचा क्या, सॉइल बॉर्न बैक्टीरिया, और ये रहा तुम्हारा सही आंसर। इजी था ना ये। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोल रहा है, वापस असर्शन रीजन, तो बने रहना है मेरे साथ। स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, हम असर्शन पढ़ेंगे, फिर हम बोलेंगे, पहले तो देखेंगे क्या सही बोल रहा है, फिर हम क्या करेंगे, because लगाएंगे।
Because लगा के फिर क्या करेंगे, हम पूरा आंसर बोल देंगे। अगर जो हम बोल रहे हैं वो यहाँ लिखा हुआ है तो क्या आंसर आया, ए। अगर हम जो बोल रहे हैं और यहाँ कुछ और लिखा हुआ है और वो सही लिखा हुआ है पर इसका मैच नहीं करा, रीजन सही नहीं, तो आंसर क्या है, बी। अगर जो हम बोल रहे हैं वो यहाँ नहीं लिखा हुआ है पर यहाँ जो लिखा है वो भी गलत सलत लिखा हुआ है, तो क्या आंसर आया, सी। और जो हमने पहला ही स्टेटमेंट पढ़ा वही सारा बकवास है, गलत लिखा हुआ है, तो आंसर क्या आया, डी। तो उतना फिर कष्ट भी मत उठाना कि रीजन पढ़ो, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 12th है तो तुम पढ़ सकते हो, पर ये जो टेक्निक है तुमको एंट्रेंस एग्जाम में हेल्प करेगी, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम में टाइम बहुत कम रहता है, क्वेश्चन बहुत सारे रहते हैं और नेगेटिव मार्किंग रहती है, तो अपन को क्या श्योर शॉट ही सर्कल मार्क करके आना है, ठीक है। चलो अभी तो पहले 12th पढ़ लेते हैं। तो देखो उन्होंने बोला है cotton bollworm are killed by ingesting the leaf of the transgenic plant. हाँ किल हो जाते हैं, क्योंकि क्योंकि जैसे ही वो प्लांट एनिमल के मिड गट में जाता है तो उसमें जो इनएक्टिव प्रोटीन है या प्रोटोटॉक्सिन है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एक्टिव फॉर्म में। किसकी मदद से, अल्कलाइन पीएच की मदद से। और फिर क्या क्रिएट करता है, पोर्स क्रिएट करता है, लाइसिस होता है, सेल डेथ होती है, पेस्ट डेथ हो जाती है, ठीक है मैम। अब पढ़ लें। BT toxin bind with the midgut wall of the insect and make pores in them. तो देखो जरा, जो बोला वही तो लिखा है। अब बोलोगे मैम पर यहाँ पे थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर सकते थे ना कि वो लीव्स के साथ जो आएगा कि मतलब मैम एकदम एकदम नहीं जम रहा कि हाँ हम आखिरी वाली लाइन तो लिखी हुई है पर बीच वाला भी तो लिख सकते थे ना कि इन प्रोटोटॉक्सिन एक्टिव हुआ, हाँ वो भी लिख सकते थे, पर जो तुमने इतना सारा बोला उसमें से तो लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है, तो करेक्ट है कि नहीं, तो जो तुमने बोला देखो वही लिखा हुआ है, हाँ बिल्कुल लिखा हुआ है। आई बात समझ में? तो अब मूव करें, क्योंकि उन्होंने देखो क्यों बोला है, क्योंकि उन्होंने किल्ड बोला है, तो डायरेक्ट उन्होंने किल का रीजन दिया है। आई बात समझ में? तो आंसर क्या आया, ए, ठीक है, बाकी तो सबकी जरूरत ही नहीं है। चलो अगले केस पे मूव करते हैं, केस नंबर 4। वापस वही तरीका स्टार्ट करते हैं। ट्रांसजेनिक एनिमल, चलो अभी तक प्लांट के बारे में बोल रहे थे, अब एनिमल पे आ गए। Transgenic animal can serve as factory that in some cases may produce large amount of protein more efficiently. हाँ भैया, हमने पढ़ा भी हुआ है रोजी के बारे में, है ना, पता नहीं किसका नाम रोजी, आज के बाद तो तुमको सिर्फ रोजी देखने के बाद ट्रांसजेनिक काउ ही याद आएगी। ओके, क्या प्रोड्यूस करती है, उस टाइप का वो प्रोटीन प्रोड्यूस करती है जो न्यूट्रिशनल वैल्यू एक ह्यूमन मिल्क में होता है। हाँ मैम ये तो पता है, चलो आगे पढ़ लेते हैं। Transgenic mice have been engineered to express human antibody by introducing large segment of human DNA encoding human immunoglobulin gene. मतलब उन्होंने बताया पहला आंसर, पहला एग्जांपल लिया माइस का, ठीक है। In transgenic large animals such as cow और sheep, proteins of pharmaceutical value can be produced in large quantity in milk, which is later purified. Transgenesis can be used to alter many phenotypic property including growth rate, fat composition, milk production, hair structure.
टेक्सचर। हाँ, अभी पढ़ लिया हमने, बहुत सारी चीजें याद आ गई। तो अब क्या बोल रहे हैं मैम, एज सच तो कुछ खास नहीं बोल रहे, फिर भी बोल दो, राजधानी एक्सप्रेस लगा दो। तो ट्रांसजेनिक एनिमल का हम बहुत सारा यूज कर सकते हैं प्रोटीन की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए या प्रोड्यूस करने के लिए। माइस का यूज होता है एंटीबॉडी प्रोड्यूस करने के लिए, जब उसके अंदर वो जीन जो कैरी कर रहा है वो डीएनए, अ, इंसर्ट किया जाता है, जो क्या बनाता है, इम्यूनोग्लोबिन जीन, ठीक है। ट्रांसजेनिक जो काउ और शीप है उसका हम यूज कहाँ करते हैं, मिल्क प्रोडक्शन के लिए लार्ज क्वांटिटी में। और जो और इसके अलावा क्या क्या यूज कर सकते हैं हम, ग्रोथ रेट इंक्रीज करने के लिए, मिल्क प्रोडक्शन करने के लिए, हेयर टेक्सचर के लिए, ठीक है। क्वेश्चन स्टार्ट करें तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो पहला question, the production of transgenic animal includes. अब वो पूछ रहे हैं बताओ ट्रांसजेनिक एनिमल इंक्लूड क्या क्या करते हैं। Identification and separation of desired gene, combining the desired gene with appropriate vector, introduction of vector in cell, tissue और एम्ब्रियो, या फिर ऑल ऑफ these. अब बोलोगे मैम समझ में नहीं आया, ठीक है, अब ऑल ऑफ these मैं बता रही हूँ इसलिए मेरे को पता है, धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप बोलोगे मैम ऑल ऑफ these कैसे, उसमें तो पैरा में तो बहुत कम ही लिखा हुआ था। हाँ, पर वापस हर चीज लिखी हुई नहीं होगी, अनसीन पैसेज नहीं है रे बाबा। चलो, identification and separation of desired gene. हाँ, क्यों? सपोज करो डिजायर्ड जीन है, हम, अ, माइस का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। तो माइस में हमने, हमको ये पता चल गया, क्योंकि हमको आइडेंटिफाई करना है, हमको ये पता चल गया ये जीन है, पर ये नहीं पता ये कोड क्या करता है या काम क्या करता है। तो हमने उस जीन को कट करके रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से किसमें इंजेक्ट कर दिया, माइस में। फिर उसको स्टडी किया, फिर पता चला अरे बाबा ये तो इम्यूनोग्लोबिन का जीन है। या फिर सपोज करो आप बोलोगे मैम इम्यूनोग्लोबिन का तो जीन ऑलरेडी पता था इसलिए इंजेक्ट किया गया ताकि एंटीबॉडीज बने। चलो सपोज करो एक, अ, जीन था जो, अ, ब्लू आइज के लिए रिस्पॉन्सिबल था, ठीक है, हमको नहीं पता था, हमने जैसे ही इंजेक्ट किया तो माइस की आई का कलरेशन चेंज हो गया, जो रेड होनी थी या ब्लैक होनी थी वो हल्की सी ब्लूइश आने लगी। तब पता चला अच्छा ये जीन तो ये काम करता है। तो दिख रहा है identification and separation of desired gene. Same चीज बहुत सारे साइंटिस्ट आज यूज करें, क्योंकि बहुत सारी बीमारियों के रीजन ही नहीं पता। अब उन्होंने बहुत सारे जीन तो आइडेंटिफाई कर ले, कर लिए हैं जिनका ये नहीं पता कि इतने सारे जीन करते क्या है। अब वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी लगा के वो डिटेक्ट करे, अच्छा ये बीमारी इस जीन के कारण तो नहीं हो रही। ऐसा पूरा बोलोगे मैम मतलब जीन निकाला, आइसोलेट किया, फिर डाला, फिर माइस का कल्चर किया, फिर देखा क्या उसमें कुछ चेंजेस आ रहा है क्या, या फिर उसका डीएनए लिया, या फिर उसकी फिजियोलॉजी एनाटॉमी पढ़ी। हाँ, इतनी लंबी प्रोसेस ही होती है, यकीन मानो पाँच पाँच छह छह साल लग जाते हैं एक ही चीज के ऊपर रिसर्च करते करते, फिर भी पता चलता है कि रिसर्च कंप्लीट ही नहीं हुई। चलो फिर combining the desired gene with appropriate vector, हाँ इसके लिए भी यूज करते हैं। जैसे माइस का हुआ एंटीबॉडी बनाना था तो हमने सही वेक्टर डाल दिया, कंबाइन करवा लिया और फिर हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट आ गया। Introduction of vector in cell, tissue and embryo. बस अब ये क्या हुआ, अब देखो अगर तुम लाइन से देखोगे मैम ये तो प्रोसेस दी हुई है, हाँ प्रोडक्शन ऑफ ट्रांसजेनिक इंक्लूड। अब मैम मतलब इंक्लूड का मतलब यहाँ पे प्रोसेस के बारे में बात कर रहे हैं, हाँ तो ये याद रखना, बहुत बार ये इंक्लूड्स, बहुत बार कैरेक्टरिस्टिक्स भी लिखे रहते हैं ऑप्शन में और बहुत बार प्रोसेस भी इन्वॉल्व रहती। तो ये तो हमको पता ही है कि जब भी हमको ट्रांसजेनिक प्लांट बोलो या एनिमल बनाना है, कुछ भी चीज ट्रांसजेनिक बनानी है, हम क्या करते हैं, सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं, आइसोलेट करते हैं। आइसोलेट करने के बाद क्या करते हैं, वो वेक्टर में कंबाइन करते हैं। किसकी मदद से, एंडोन्यूक्लियस की मदद से काटते हैं, जोड़ते हैं लाइगेज की मदद से। एंडोन्यूक्लियस ही अपना आधा काम कर देता है क्योंकि वो स्टिकी एंड, कुछ कुछ याद आया, और या ओवर हैंगिंग स्ट्रेच। बोलोगे मैम ये तो सब पिछले चैप्टर का है, हाँ पर दोनों चैप्टर का नाम Biotechnology ना, ये क्या हो रहा, कॉमन, कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद वो वेक्टर को कहाँ इंजेक्ट करते हो, होस्ट में। लिखा है introduction of vector in cell, tissue और एम्ब्रियो, यही तो बोला है। आई बात समझ में? चलो मूव करें अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोल रहा है देखते हैं। In transgenic animal exam that is cow and sheep, protein of pharmaceutical value are produ-, produced in large quantity in. अब देखो बताओ जल्दी मेरे को, काउ एंड शीप क्यों यूज कर रहे हो, ताकि ह्यूमन का जो जीन है, ह्यूमन की तरह वो क्या प्रोड्यूस करे, मिल्क प्रोड्यूस करे। और एक एनिमल में मिल्क कहाँ से ऑब्टेन होता है, मैमरी ग्लैंड से। तो यहाँ पे blood, accumulated fat, none of these, mammary gland. तो सही ऑप्शन क्या आया, मैमरी ग्लैंड। हुआ क्लियर मैम? ये तो इजी था। जल्दी से नाम बताओ उस ट्रांसजेनिक, अ, काउ का, रोजी, याद रखना है। चलो अगला, अगला देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, mouse is mostly preferred animal for study on gene transfer because. बोलोगे मैम वहां माइस लिखा था, हाँ एक ही चीज है, ध्यान से देखो, ठीक है। क्यों, अब क्यों प्रेफर होता है, अच्छा ये बताओ, ये पढ़ने से पहले ये बताओ, मैं कोई भी, जैसे तुमने, अ, टर्म 1 में पढ़ा था कि मेंडल ने पाइसम सटाइवम या पी प्लांट क्यों चूज किया, क्योंकि मैम मेंटेनेंस इजी था, ठीक है, क्योंकि मैम उसकी शॉर्ट लाइफ स्पैन थी, ठीक है, मैम उसका जो पीरियड था, साइकिल था, वो छोटा था, ओके मैम अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स देता था, ठीक है, या डिजायर्ड ट्रेट्स देता था, 7 ट्रेट्स मिलते थे, डिस्टिंग्विश थे, हाँ मैम। तो मुझे अब सेम लॉजिक लगा के बताओ, अगर कोई भी हमें मॉडल ऑर्गेनिज्म लेना है या मॉडल एनिमल लेना है पढ़ाई के लिए या स्टडी के लिए या एक्सपेरिमेंट के लिए, तो हम कैसा लेंगे मैम, जिसकी लाइफ स्पैन छोटी हो, इजी टू मेंटेन हो। तीसरा, आ, उसका हम बोल सकते हैं कि क्या एक्सप्रेशन इजी हो। चलो मतलब थोड़ा-थोड़ा समझ में आ रहा है। तो वो बोल रहे हैं पहला ऑप्शन। अब देखो ये एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन है, तो बोलोगे मैम अभी भी तो एमसीक्यू ही चल रहा था, नहीं अभी तक एक ही आंसर था। अब इसके इसके कॉम्बिनेशंस तुमको ढूंढना है यहाँ पे, ठीक है। तो पहला मैंने बोला शॉर्ट ईस्ट्रस साइकिल, तो याद रखना मेंस्ट्रुअल साइकिल प्राइमेट्स में होती है, नॉन प्राइमेट्स जो एक माउस है उसमें क्या होती है, ईस्ट्रस साइकिल। हाँ, शॉर्ट ईस्ट्रस साइकिल रहेगी तो वो बहुत हद तक हेल्प करेगी, क्योंकि वो उस हिसाब से प्रोजनी आएगी। तुम देखोगे कि जो तुमने माइस में इंजेक्ट किया है वो क्या अगली जनरेशन में पास हुआ है, उसके लिए क्या चाहिए, एग चाहिए, फर्टिलाइजेशन चाहिए। तो अगर ईस्ट्रस साइकिल छोटी रही तो ये सारी प्रोसेस क्या हो जाएगी, ईजी हो जाएगी। अब बोलेगे मैम कहाँ लिखा है कि ईस्ट्रस साइकिल होती है नॉन प्राइमेट में? इसी बुक का, 12th की बुक का चैप्टर नंबर 1 में लिखा हुआ एक छोटे से कोने में कि नॉन प्राइमेट्स में होती है ईस्ट्रस साइकिल और प्राइमेट्स में होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है। वहां से ये इंफॉर्मेशन ली है। बोलोगे मैम आउट ऑफ कोर्स, नहीं बोल सकते आउट ऑफ कोर्स, ठीक है। चलो, क्योंकि बिना आउट ऑफ कोर्स बोले भी ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखो जरा, लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड, जेस्टेशन का मतलब क्या है जल्दी बताओ, टर्म 1 में पढ़ा हुआ है। प्रेगनेंसी पीरियड, भैया अगर जेस्टेशन पीरियड लॉन्ग रहा तो तुम प्रोडक्ट कब देखोगे, ये कब देखोगे कि एक्सप्रेस कब हुआ? तुम लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड नहीं चाहते हो। जैसे पाइसम सटाइवम फटाफट उसकी शॉर्ट लाइफ थी, शॉर्ट लाइफ थी मतलब वो जल्दी मैच्योर हो जाता था, जल्दी प्रोजनी देने लगता था और बल्क में प्रोजनी देता था, ठीक है। तो हमको भी तो यहाँ पे भी तो ऐसे ही चाहिए ना। तो लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड ना बाबा, लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड तो अपन अफोर्ड ही नहीं कर सकते मैम। मतलब इतना क्लियर हो गया कि बी तो होना ही नहीं चाहिए। चलो यहीं से ट्रिक सॉल्व करते हैं। अब देखो इसमें बी जहां जहां है उसको कैंसिल कर दो, तो बी है यहां पे तो ये कैंसिल हो गया, ठीक है मैम, बाकी तो कहीं नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। शॉर्ट जनरेशन टाइम, हाँ मैम शॉर्ट जनरेशन टाइम तो 110% होना चाहिए, नहीं तो पता चला हमारी जितनी एज रह गई हमसे आधी, जैसे ह्यूमन का एवरेज हम 75 बोले तो 35 इयर्स तक तो वो एक साइकिल ही चल रही है, और तब तक हम बोले कि अब अब क्या होगा अगली जनरेशन, तब तक हम हम ही खत्म हो गए, है ना। तो हमको अगर स्टडी करनी होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म की, उसका क्या छोटा होना चाहिए, लाइफ स्पैन भी छोटा होना चाहिए, तो वही लिखा है शॉर्ट जनरेशन टाइम। तो मैम इतना मतलब कंफर्म है, ऑप्शन में सी तो होना ही चाहिए। तो देखो इसमें सी है मतलब ये अभी ओके है, स्टैंड बाय पे है, ये तो क्रॉस हो गया, इसमें भी सी है, ओके स्टैंड बाय पे है, मतलब आप क्या चूज करना है, ए और डी के बीच में चूज करना है। देखते हैं डी क्या बोल रहा है, प्रोडक्शन ऑफ 1 और 2 ऑफस्प्रिंग पर प्रेगनेंसी। नहीं बाबा, जिसमें ईस्ट्रस साइकिल चलती है वो कम से कम 4 से 5 बच्चे देते हैं, ऑफस्प्रिंग देते हैं। सीधा सा लॉजिक है। मा, मा, मतलब माउस देख लो, बोलोगे मैम हमने नहीं देखे चूहे के बच्चे, ठीक है, डॉग्स के बच्चे देखे हैं, कितने होते हैं, उनमें भी ईस्ट्रस साइकिल चलती है, बताओ कितने होते हैं मैम? 4 टू 5 आते हैं। कैट्स मैम 4 टू 5 आते हैं, बट मैम काउ तो मैम एक ही देती है। हाँ वापस कुछ अलग चीजें होती है, पर जनरली अगर चलो तुम ईस्ट्रस साइकिल से नहीं याद रख सकते, मैंने क्या बोला कि जब पाइसम सटाइवम मेंडल ने चूज किया था तो क्या बोला था कि ज्यादा प्रोजेनी दे, तो यहां भी तुम ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म चाहोगे ना जो ज्यादा प्रोजेनी दे, तो 1 और 2 ऑफस्प्रिंग पर प्रेगनेंसी नहीं बाबा, इतना थोड़ी ना अपन अफोर्ड कर सकते कि 1 और 2 में हम सैंपल साइज बहुत छोटा हो जाएगा स्टडी के लिए। तो मैम आप ये बोल रहे हैं मतलब डी तो 110% नहीं है, हाँ नहीं है तो ऑटोमेटिक ये कैंसिल हो गया, तो तुम्हारा आंसर क्या बचा, ए एंड सी। हुआ क्लियर? अब देखो इसमें तुम भले ऊपर वाले में थोड़ा डाउटफुल थे, पर इस टेक्निक से तुम्हारा आंसर निकल आएगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोल रहा है देखते हैं। Transgenic gene alter many phenotypic property including, अब बताओ कौन कौन सा, अब उन्होंने दिया हुआ है, ये तो पूरा एज इट इज पैरा से ही उठाया है, देखो पैरा में दिया हुआ है, देखो क्या क्या लिखा है, including growth rate, composition, milk production, hair texture, है ना। तो चलो देखते हैं, वही उन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ऑप्शन देखो क्या दिए हुए हैं। ओके, तो ग्रोथ रेट दिया है। अब बोलोगे मैम फैट कॉम्पोजिशन थोड़ी ना दिया है, वापस वही तरीका, अगर तीन में से दो चीजें तुम 110% श्योर हो तो आंसर क्या आया, ऑल ऑफ दीज। ज्यादा टाइम मत वेस्ट करो, डायरेक्ट ऑल ऑफ दीज पे जंप करो। तो ग्रोथ रेट दिया था, पहली लाइन में पहला ही वर्ड लिखा था, मिल्क प्रोडक्शन तो है ही, अब फैट कॉम्पोजिशन के बारे में हो या ना हो, होता है, फैट कॉम्पोजिशन भी बहुत ज्यादा मैटर करता है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 5 पे मूव करते हैं, क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 5। वापस असर्शन रीजन पैटर्न पे आ गए। अब मैं वापस पैटर्न रिपीट नहीं करूंगी, तुमको पता चल गया। स्टार्ट करें, क्या करना है यहाँ पे जल्दी बताओ। यहाँ पे लगाना है मैम बिकॉज, बहुत बढ़िया। Transgenic mice have been engineered to express human antibody. हाँ मैम ये बिल्कुल सही लिखा है, ये पैरा में भी लिखा था, क्योंकि क्या किया गया है पैरा में ही देखो, चलो जल्दी बताओ, पैरा में इसका आंसर दिया हुआ है। क्यों? क्योंकि जो इम्यूनोग्लोबिन जीन है उसको हमने इंसर्ट करवा दिया किसमें, माइस में। देखो जरा एक लाइन लिखी हुई है, a antibody by introducing large, large segment of DNA encoding human immunoglobulin gene, और वही क्या एक्सप्रेस करेगा फाइनली, एंटीबॉडी बनाएगा, ठीक है। अब बोलोगे मैम पर एंटीबॉडी तो बीटा लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट बनाता है, हाँ पर इम्यूनोग्लोबिन मतलब क्या, आईजी, और वो क्या होता है, जी ए एम ई, है ना, होता है कि नहीं एंटीबॉडी का नाम, तो वही लिखा हुआ है, ठीक है। चलो तो मूव करते हैं। तो देखो बी, बी लिम्फोसाइट तो सेल है, पर सेल को भी एक्सप्रेस करने के लिए जीन चाहिए ना, तो वो जीन कौन सा है, इम्यूनोग्लोबुलिन जीन। तो चलो आंसर देखते हैं, पहले तो क्वेश्चन देख ले। तो ठीक है मैम, ये ऊपर वाला स्टेटमेंट तो सही है। अब large segment of human DNA encoding human immunoglobulin have been transferred to mice, एकदम सही लिखा है मैम। तो आंसर क्या आया, ए आया। यहां तक क्लियर हुआ मैम? ये तो बहुत इजी था। हाँ पर ये बहुत इजी था, हो सकता है कि तुमको केस स्टडी में कुछ और दे दे, पर पूछ यही ले, ठीक है। घबराना नहीं है, थोड़ा शांति से वेट करना है, एक बार वापस पढ़ना है, लॉजिक लगाना है, फिर स्टार्ट करना है आंसर करना, ठीक है। और यहाँ पे चौथा केस होता है खत्म। चलो फिफ्थ केस से स्टार्ट करते हैं, आखिरी केस है, बने रहो मेरे साथ, अच्छा केस है। स्टार्ट करते हैं। ट्रांसजेनिक काउ, मैम वापस काउ पे आ गए, जल्दी से नाम बताओ। मैम रोजी, बहुत बढ़िया। चलो, हैव एक्स्ट्रा जीन और gene inserted into their DNA. Firstly the gene for the desired product is identified and sequence. ठीक है मैम, ये तो पता ही है, सीक्वेंस करते हैं, फिर वेक्टर में डालते हैं, फिर वेक्टर से उस, अ, ऑर्गेनिज्म में डालते हैं या होस्ट में डालते हैं, फिर वो खुद को एक्सप्रेस कर देता है। ठीक है, अगर मैम डायरेक्टली प्लांट से एनिमल में कराना है तो वहां पे हम माइक्रो इंजेक्शन यूज करते हैं, प्लांट में कराना है तो जीन गन या बायोलिस्टिक यूज करते हैं। बहुत बढ़िया, पढ़ लेते हैं वापस। Then a gene construct containing this desi-, desired gene is introduced in female cow cell by transfection. तो बेसिकली जो ट्रांसफेक्शन देखो 11, जो हम इसके पहले केस स्टडी लिया था चैप्टर 11 का, वहां पे था कि ट्रांसफेक्शन क्या है। तो ट्रांसफेक्शन मतलब जहां पे एनिमल सेल या यूकैरियोटिक सेल का इन्वॉल्वमेंट हो। ठीक है, transgenic bovine cell are selected and fuse with bovine oocytes that have had all their chromosome removed. ठीक है, once fused with the oocyte, मतलब oocyte में जो उसका ओरिजिनल क्रोमोसोम था उनको हटा दिया और उसकी जगह पे क्या डाल दिया, हमारा बोवाइन सेल के जो भी हमको जीन चाहिए डिजायर्ड जीन वो डाल दिया। ठीक है, once fused with the oocyte the transgenic cell chromosome are reprogrammed to direct development into an embryo which can be implanted into a recipient cow. The resulting transgenic cow only express the transgene in her milk. This is because expression of the transgene is controlled by, uh, promoter specific to look, uh, lactating mem-, mammary cell. Mammary cell मतलब मैमरी ग्लैंड वाले सेल, ठीक है। The first transgenic cow was Rosie. मतलब मैम ये बेसिकली पूरी प्रोसेस बता रहा है, हाँ पूरी प्रोसेस बता रहा है कि रोजी को कैसे, मतलब कैसा वो जो, अ, लैक्टाल्बुमिन है उसमें कैसे इंट्रोड्यूस किया गया। ठीक है, तो वापस स्टार्ट करें राजधानी एक्सप्रेस। तो ठीक है, तो ट्रांसजेनिक का हुआ है उसको अगर बनाना है तो सबसे पहले क्या किया, आइडेंटिफाई किया, सीक्वेंस किया जो डिजायर्ड जीन ऑफ इंटरेस्ट था, फिर उसको क्या किया, इंट्रोड्यूस किया फीमेल काउ के सेल में by the process of transfection. अब ट्रांसफेक्शन में किया क्या, जो बोवाइन सेल है मतलब गाय के सेल से उनको सिलेक्ट किया और फ्यूज किया किससे, उसी के गाय के oocytes के साथ, पर oocyte में जो क्रोमोसोम थे उनको हटा दिया और उसकी जगह पे अपना चॉइस ऑफ जो जीन था वो, and once fuse with the oocyte, fuse होने के बाद द ट्रांसजेनिक सेल, अब सेल जो बोवाइन सेल जो ट्रांसजेनिक सेल है उसने क्या किया, उस जिसमें क्रोमोसोम है उसको वो रीप्रोग्राम करके एक्सप्रेस करना स्टार्ट किया, किसमें, एम्ब्रियो में। ठीक है, डेवलप इनटू एन एम्ब्रियो। मतलब मैम आप ये बोल रहे हो oocyte लिया, एक सोमैट सेल लिया, ये बोवाइन सेल काउ का सेल, उसमें हमने चेंज लेके आए, चेंज लेके oocyte में फ्यूज करवा दिया, पर oocyte का जो क्रोमोसोम वाला पार्ट है उसको हटा दिया, इसको डेवलप होने दिया, डेवलप होते होते वो किस में बन गया, एम्ब्रियो में बन गया, फिर उसको इम्प्लांट करा दिया, और फिर उसके बाद जो काउ पैदा हुई उसमें क्या है, पहले से ट्रांस जीन प्रेजेंट है, हाँ, और उसमें वो किससे कंट्रोल होगा, एक प्रमोटर स्पेसिफिक है, किससे, लैक्टेटिंग मेमोरी सेल्स में, और उस गाय का नाम कुछ और नहीं बल्कि रोजी है। बहुत बढ़िया, स्टार्ट करें। चलो तो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। तो पहला क्वेश्चन देखो, the gene construct with desired gene is introduced into female cow cell by, अरे ये तो सीधे सीधे लिखा हुआ है क्या, ट्रांसफेक्शन। देखो ये रहा, ठीक है। तो वापस देखते हैं, ठीक है, ये तो सीधा सीधा सा है, एकदम स्ट्रेट अवे क्वेश्चन है। चलो क्वेश्चन नंबर टू पे मूव करते हैं। Okay, production of transgenic cow fulfil the objective of, अब बताओ क्या ऑब्जेक्टिव है, इंक्रीज मिल्क प्रोडक्शन, हाँ ma'am. Increase meat production, ma'am पता नहीं, अच्छा वेट करो। मॉलिक्यूलर फार्मिंग, हाँ मॉलिक्यूलर फार्मिंग तो हो रही है पर मैम इतना कंफर्म नहीं है। वापस एक बात बताओ, गाय को तुम बना रहे हो तो सिर्फ क्या मतलब अगर ट्रांसजेनिक काउ बना रहे हो तो सिर्फ मिल्क के लिए ही बनाओगे? नहीं, पूरा मीट इंडस्ट्री भी इस पे डिपेंड है। डेयरी इंडस्ट्री तो है पर मीट इंडस्ट्री भी डिपेंड है, तो इंक्रीज मिल्क प्रोडक्शन भी है। अब बोलोगे ma'am molecular farming, molecular farming ही तो हो गई ना, तुम्हारा चॉइस ऑफ जीन तुमने डाल दिया, फिर जब वो ग्रो हुई, कैसे ग्रो हुई, मतलब एम्ब्रियो कैसे बना, जो सोमैटिक सेल है, जो ट्रांसजेनिक सोमैटिक सेल है, किसका, गाय का, तो क्या बोलोगे सोमैट ट्रांसजेनिक बोवाइन सेल को फ्यूज कर दिया, किसके साथ, ऊसाइट के साथ, ऊसाइट का मेन क्रोमोसोम तुमने हटा दिया, फिर उसको डेवलप होने दिया, फ्यूज होने दिया एम्ब्रियो में, एम्ब्रियो को इंप्लांट कर दिया। अब जो गाय आई उसमें क्या चेंजेस थे, सारे चेंजेस थे जो जो तुम डिजायर चाहते थे। पहले तो मिल्क प्रोडक्शन भी इंक्रीज हुआ, उसकी क्वालिटी भी इंक्रीज हुई, उसके बाद meat production at the end उसकी मीट की क्वालिटी भी इंक्रीज हुई, और ये सारी चीजें करके तुम मॉलिक्यूलर फार्मिंग की ही तो लाइन बढ़ा रहे हो। तो आंसर क्या आया, ऑल ऑफ these. हुआ क्या क्लियर इतना? तो चलो अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, पर ये अच्छा क्वेश्चन है तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो अपने हाथ हाथों से। चलो अब स्टार्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन पे कि क्या बोल रहा है third question. The name of first transgenic cow, देखो इसके लिए तो ऑप्शन की भी जरूरत नहीं, क्या है नाम, रोज ई, तुम्हारे बुक में भी लिखा हुआ है, याद करके भी गए थे, ठीक है, और पैरा में दिया था वो अलग बात रही। चलो fourth question, transgenic cow is produced through the implantation of dash containing transgene into recipient cow. ये तो हमको पता है, ओवा, एम्ब्रियो, मैमरी सेल या बोथ ए एंड बी। तो देखो जल्दी से बताओ इसको बनाया कैसे गया था मैम, वापस सोमैटिक सेल लिया था, किसका, बोवाइन सेल का। कैसा था वो मैम, ट्रांसजेनिक था या ट्रांसजीन जिसमें प्रेजेंट था। उसके बाद क्या किया था मैम, उसको फ्यूज किया था, किसके साथ, ऊसाइट के साथ। फिर बना क्या था रिजल्ट, फिर एक मैम वो डेवलप होके एम्ब्रियो बना था, इसलिए करेक्ट क्या है, एम्ब्रियो। अब बोलोगे मैम मैमरी सेल क्यों नहीं, अरे मैमरी सेल में वो जीन डाला गया था ताकि उसके मैमरी सेल में चेंजेस आए, पर मैमरी सेल नहीं लिया था, ठीक है। उसके बाद ओवा नहीं, ओवा तो चाहिए नहीं था, ऊसाइट था। फिर फाइनल फ्यूज होके बना क्या था वो, एम्ब्रियो, इसलिए सही आंसर क्या है इसका, एम्ब्रियो। चलो आखिरी क्वेश्चन पे मूव करते हैं आज की क्लास के।
असर्शन रीजन, वापस वही तरीका, क्या करोगे जल्दी बताओ, यहाँ लगाएंगे मैम बिकॉज, बहुत बढ़िया। चलो, transgene only express in mammary gland of transgenic cow because, अब अगर हो सकता है कि वही जीन रिस्पॉन्सिबल हो तो किस चीज के लिए, अगर अच्छा पहले तो ये बताओ कि transgene only express in mammary, mammary gland of transgenic cow, क्योंकि जो जीन मॉडिफाई किया गया था वो सी, वो जीन सिर्फ मेमोरी ग्लैंड्स में ही एक्सप्रेस होता है, इसलिए हो रहा हो। ठीक है, अब देखते हैं क्या लिखा है। Transgene are present in chromosome of every cell in transgenic cow. हाँ ये तो है, पर एक्सप्रेस अभी मैंने बोला कि मेमोरी ग्लैंड में ही सिर्फ एक्सप्रेस होगा, ये तो वही चीज है ना कि अगर मैंने यहाँ का सेल उठा के दिख-, देखा, उस सेल के अंदर जो डीएनए, डीएनए में लिखा हुआ है कि आंख बनने का इंफॉर्मेशन या मेरे बालों की इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, पर वापस या मेरे बालों की लेंथ लिखी हुई है, पर ये जो लेंथ है वो यहाँ पे इन बालों की लिखी है, ये वाले बालों की नहीं लिखी, या आंखों का जीन तो यहाँ भी हर सेल में है। सेम वही चीज, समझो बात को कि जो हमारे बॉडी में जितने भी सेल्स हैं सब में डीएनए, डीएनए के अंदर सब सेम इंफॉर्मेशन है, जो सेल यहां से निकालो या यहां से निकालो या यहां से निकालो, सेल तो सब सेम है, इंफॉर्मेशन तो सब सेम है डीएनए की। तो सिमिलरली जो ट्रांसजेनिक काउ होगी तो उसका कोई भी सेल उठा के देख लो, उसके अंदर ट्रांसजीन ही प्रेजेंट रहेगा। पर क्या मेमोरी सेल वाला जो जीन है वो सिर्फ मेमोरी सेल की जगह पे ही एक्सप्रेस करेगा कि high quality of milk produce करो? कुछ आ रही है बात समझ में? तो वही लिखा उन्होंने, transgene are present in chromosome of every cell in transgenic cow. हाँ सही है, पर कहाँ एक्सप्रेस होगा? बिकॉज देखो ट्रांसजीन ओनली, ओनली वर्ड है, यहीं से उन्होंने आधी चीज क्लियर कर दी। Transgene only express in mammary gland of transgenic cow because the transgene are expressed only at mammary gla-, uh, mammary cell as they are designed. So other चीजों में वो express नहीं कर पाएंगे। अब उन्होंने लिखा है हर सेल के पास जो काउ है उसके पास ट्रांसजीन है। हाँ सही है, पर जो हमने स्टेटमेंट बोला वो तो लिखो, लिखा ही नहीं है। तो आंसर क्या आया? बी। ये भी सही है, ये भी सही है, but this is not the correct logic of assertion. हुआ क्या इतना क्लियर? और इसके साथ खत्म होता है तुम्हारा case study based chapter 12 का Biotechnology and Applications का। अगर कोई चैप्टर बच गए हो या रिवाइज तो करना ही है, फिर से रिवाइज करना है, तो क्या करना है, गूगल पे जाना है, टाइप करना है W W W dot magnet brains dot com और जैसे ही एंटर करोगे ये होम पेज आएगा। अब क्या करेंगे मैम होम पेज पे, अरे अपना क्लास सेलेक्ट करो, सब्जेक्ट सेलेक्ट करो, चैप्टर सेलेक्ट करो, टॉपिक सेलेक्ट करो और सुनते चलो। And like share, like share subscribe करना नहीं भूलना है, पढ़ना है, बने रहना है मेरे साथ। अभी मैं और केस स्टडी लेके आऊंगी, तब तक स्टडी हार्ड।